दोस्तों, आइए आज मैं आप सभी को बताती हूँ कि अभी मनी प्लांट डोरमेंसी से बाहर आ गए हैं तो इसे आप बहुत इजी तरीके से इसे छोटे से छोटे कटिंग से आप ग्रो कर सकते हैं। तो मैंने अपने घर में बहुत सारे मनी प्लांट लगा के रखे हैं। मैंने किचन में छोटे छोटे डब्बे में और तीन चार हैंगिंग बास्केट में और एक गमले में भी मैं ट्राई की कि चलो गमले में भी लगा के देखती हूँ। तो इस तरह से मैंने अपने घर में बहुत सारे मनी प्लांट लगाए हैं। मेरे मनी प्लांट तो इतने लंबे हो गए थे कि वो ज़मीन को टच कर रहे थे तो मैं उससे सारे के सारे को कट कर दी थी। तो अब भी थोड़े से ये छोटे हैं, पर अब इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। अब ये बढ़ने शुरू हो गए हैं तो फिर ये उसी टाइप के हो जाएँगे। तो दोस्तों, आप इसे बहुत इजी तरीके से लगा सकते हैं। उसके लिंक मैं दे दूँगी। मैंने बताए हुए कि इसे आप छोटे से छोटे कटिंग से आप ग्रो कर सकते हैं तो आप लिंक देख सकते हैं। और ये मैंने एक गमले में लगाया है और इसकी स्टिक मैंने खुद से बनाई हुई है कि मैं इसे स्टिक के सहारे इसे ग्रो करती हूँ, देखती हूँ इसके पत्ते बड़े होते हैं या नहीं। तो इसमें भी देखिए अब ग्रोथ स्टार्ट हो गई है और इसके स्टिक मैंने खुद से बनाए और फिर जब मैंने इसे इसमें लगाया तो इसमें ग्रोथ उस टाइम नहीं हो रही थी, अब इसकी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है। तो देखिए इसके मैंने सारे डंठल को कैसे टाइट टाइट से सभी जगह से बांधे हुए हैं ताकि इसकी रूट्स इसमें अच्छी तरह से पकड़ सके। और दोस्तों जब भी आप इस तरह से इसके स्टिक में इसे लगाएँ तो इसके स्टिक को हमेशा गीला रखिए, तभी इसमें रूट्स अच्छे से पकड़ पाएँगी, नहीं तो इसमें रूट्स बिल्कुल भी नहीं पकड़ेंगी और आपके पौधे ऊपर की तरफ़ नहीं चढ़ेंगे ठीक से। और अगर रूट्स एक बार इसमें अगर अच्छे से पकड़ लिए तो ये आपके मनी प्लांट काफ़ी अच्छे हो जाएँगे। तो मैं दिखाती हूँ कि इसमें देखिए रूट्स अब इसमें काफ़ी बड़े बड़े रूट्स भी हो गए हैं तो अब ये पौधे थोड़े से अच्छे हो जाएँगे, नहीं तो इसमें अभी उतनी अच्छी ग्रोथ नहीं हुई थी। तो इसमें कुछ भी देना नहीं पड़ता है दोस्तों, मैं तो अभी तक इसमें कोई खाद नहीं, सिर्फ मैं चाय की पत्तियाँ डालती हूँ और कुछ भी नहीं डालती हूँ। तो ये बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है, इसे आप लगाइए अपने घर में, हर जगह लगाइए, हैंगिंग बास्केट में लगाइए, बहुत ही सुंदर लगता है। और अभी तो और भी ज़्यादा अच्छे लगे क्योंकि ये इसकी अभी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है, नए नए पत्तियाँ निकल रहे हैं, तो ये काफ़ी घने हो जाएँगे अब। तो मैं लिंक दूँगी, आप उसको देख सकते हैं कि इसे कैसे छोटे से छोटे कटिंग से आप सभी लगा सकते हैं। और ये मैं पानी में भी लगाई हूँ, तो आप इसे पानी, मिट्टी किसी भी चीज़ में लगाइए, बहुत अच्छी तरह से ग्रोथ कर इसकी होती है। तो इस तरह से आप दोनों ही चीज़ में आप लगा सकते हैं। और अगर आप पानी में लगा रहे हैं तो आप कोशिश करें कि इसे ट्रांसपेरेंट में ना लगा के आप इसे कोई ग्रीन बॉटल वगैरह में लगाइए तो इसकी रूट्स काफ़ी अच्छी बनती है। तो दोस्तों, उसके बाद आप इसे मिट्टी में भी लगा सकते हैं। ऐसे तो ज़्यादा पानी में ही लगाना पसंद करते हैं क्योंकि आप उसे कहीं भी रख सकते हैं। तो इस तरह से आप मनी प्लांट ग्रो कीजिए, मैं लिंक दे दूँगी और देखिएगा। और वीडियो अगर जरी ज़रा से भी अच्छी लगे लाइक ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आप सभी के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है तो प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए। फिर मिलूँगी अगली वीडियो में नई टॉपिक के साथ। और इसे कैसे ग्रो करते हैं वो मैं लिंक डाल दूँगी, आप सभी देखिएगा। और मैंने तो बहुत सारे लगा के रखे हुए मैंने तो कुछ ही।